हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे English word Waived की हिंदी में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है। Waived की मतलब है माफ़ कर दी। चलिए कुछ एग्जाम्पल के ज़रिए इस Word की हिंदी में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, the principal waved a hand. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है सिद्धांतों ने हाथ छोड़ दिया। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। It was looking at the south east coast, should I have waved at you too. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है मैं दक्षिण पश्चिम तट के ओर देख रहा था, क्या मुझे भी आपको माफ़ कर देना चाहिए था। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Fees for study are waived by agreement but student are responsible for travel and living cost. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है अध्ययन के लिए शुल्क समझौते से माफ़ कर दिए जाते हैं, लेकिन छात्र यात्रा और रहने की लागत के लिए जिम्मेदार होते हैं। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Part three study may be waived in exceptional cases. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है असाधारण मामलों में भाग तीन के अध्ययन को माफ़ किया जा सकता है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ Waived की हिंदी में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह से और भी इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ जानने के लिए हमारे इस चैनल के होम पेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और साथ-साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।